खबर रतन टाटा को लेकर है रतन टाटा का लोहाब तो आस्ट्रेलिया ने भी मान लिया है रसल भारत के दिगज उद्योगपती और टाटा ग्रूप के मानत चेर्मेन रतन टाटा को आस्ट्रेलिया के सर्वोच नागरिक सम्मान से नवाजा गया है Australia के राजदूत ने इसकी ट्वीटर पर जानकारी देते हुए कहा कि रतन टाटा को order of Australia से सम्मानित किया गया Australia के ambassador Barry O. Farrell ने अपने tweet में कहा कि भारत के साथ ही Australia में भी रतन टाटा का योगदान रहा है ये एक दिगज बिजनसमैन है Farrell ने tweet पर कई photo के साथ एक post share करते में लिखा कि भारत में रतन टाटा बिजनस इंडस्ट्री और परोपकार के दिगज है इनके योगदान का असर Australia में भी देखने को मिला है रतन टाटा ने आगे लिखते हुए कहा कि Australia और भारत के relationship के long standing commitment के लिए order of Australia से समानित करते हुए खुशी हो रही है बताते कि रतन टाटा को Australia-India bilateral relationship, trade, investment और परोपकारी के लिए Australia के general division में एक माला दधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है टाटा पावर, Odisha, distribution, limited यानी की TPSODL के executive राहुल रंजन ने अपनी LinkedIn पोस्ट की दुरान इस ceremony की photos भी शेयर की है राहुल रंजन ने अपने पोस्ट में लिखा कि रतन टाटा का योगदान दुनिया भर में है उनकी leadership, quality और vision में कई लोगों ने अपनी मंजिल को हासल किया रतन टाटा ने अर्थवरस्था में बहुत बड़ा योगदान भी दिया है ये तो आप अच्छे से जानते होंगे कि रतन टाटा की company दुनिया में परोपकार के लिए भी जानी जाती है रतन टाटा की दरिया दिलियों और उन्हें जो सम्मान मिला है उसे लेकर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स बजाकर चरूर बताएं